आज के वीडियो में आपको गजब के ज्ञान मिलेंगे। आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको गजब के नॉलेज मिले। आखिर क्यों बार बार भगाने के बावजूद मक्खियां आपके शरीर पर ही आकर बैठती हैं? किसी भी इंसान के शरीर पर बैठने के बाद वो अपने पैरों को चखकर ये पता लगाती हैं कि यहाँ उनके भोजन है या नहीं। अगर भोजन होता है तभी वो वहाँ बैठती हैं। मक्खियाँ एक ऐसी कीट है जिससे हर कोई परेशान ही रहता है, खासकर गर्मी और बारिश के मौसम में तो ये बहुत परेशान करती हैं। हमारे शरीर से लेकर हमारे खाने तक और सड़ी गली गंदी चीज़ों से लेकर ताज़ा बने पकवान तक ये ये हर चीज़ पर बैठती हैं। इनसे बीमारी फैलने का खतरा रहता है, इसकी वजह से ही हम इन्हें अपने आसपास देखना नहीं चाहते, लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद ये हमारे शरीर पर बैठ ही जाती हैं। अगर आपके आसपास खाने की मीठी चीज़ें रखी हो तो आप बस मक्खियों को भगाने में ही उलझे रहते हैं, लेकिन सवाल तो यह है कि आखिर ये घूम फिर हमारे शरीर पर क्यों बैठ जाती हैं और अधिकतर समय ये वहीं बैठती हैं जहाँ पहली बार बैठी होती हैं। मक्खियों के बारे में ये कहा जाता है कि उनकी सूंघने की क्षमता काफ़ी तेज होती है। एक बार उनके मुंह से जिस चीज़ का स्वाद लग जाता है उसे वो भूलती नहीं है, इसलिए वो बार बार उसी जगह पर आकर बैठती हैं। स्टेट्समैन में छपे एक लेख मुताबिक मक्खियों का मुंह बेहद की नाजुक होता है। ये इंसान के शरीर पर बैठकर काटती नहीं है, बल्कि ये त्वचा से खाना चूसती हैं। इंसान के शरीर से निकलने वाला कार्बन डाइऑक्साइड मक्खियों का खाना होता है। इसकी वजह से गर्मियों के दिनों में इंसानों की शरीर से निकलने वाला पसीने की तरफ ये आकर्षित होती है। ये भी माना जाता है कि मक्खियों को हर चीज़ स्लो मोशन में दिखाई देता है। हालांकि मक्खियों के बार बार वापस लौटकर उसी जगह पर बैठने के पीछे कोई ठोस वैज्ञानिक कारण नहीं बताया जाता है। किसी भी इंसान के शरीर पर बैठने के बाद वो अपने पैरों को चखकर ये पता लगाती हैं कि यहाँ उनके भोजन है या नहीं। अगर भोजन होता है तभी वो वहाँ बैठती हैं। औसत तापमान पर एक मक्खी हर रोज 30 से 50 अंडे देती है। इनका आकार सिर्फ 3 मिलीमीटर होता है। साल 1933 में वैज्ञानिक थॉमस हंट मॉर्गन ने मक्खियों पर एक रिसर्च की थी, जिसमें पता चला था कि हमारे जीन डीएनए के जरिए एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाते हैं। अपनी रिसर्च की बदौलत थॉमस हंट मॉर्गन ने नोबेल पुरस्कार जीता था। वैज्ञानिकों ने अपने किए तमाम रिसर्च में पता लगाया कि इंसानों की पचहत्तर फीसद बीमारियों की वजह के जीन मक्खियों में भी पाए जाते हैं। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।